हेलो दोस्तों, TRUEXAM ACADEMY में मैं विकास सिंह आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं सभी लोग कि समय हो जाएगा नौ बजे का और आपकी क्या REASONING की क्लास चलती है इस समय। तो आज हम लोग लेके आए हैं LETTER ANALOGY. इसके पहले हमने क्या पढ़ा था, NUMBER ANALOGY, और हम लोग क्या लेके आए हैं LETTER ANALOGY, है ना। LETTER ANALOGY के लिए सबसे जरूरी बात यह है, जैसे कि हमने आपको क्या कहा था कि एनालॉगी में हमको तीन पार्ट पढ़ने होते हैं, एक नंबर, एक लेटर और तीसरा क्या होता है वर्ड। एक एनालॉगी और होता है जिसको हम लोग फिगर एनालॉगी कहते हैं, वो हम लोग नॉन वर्बल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज हम लोग LETTER ANALOGY लेके आए हैं, तो चलिए उसमें हम लोग करते हैं सवालों को। जैसे आपके स्क्रीन पे ये सवाल दिख रहा है, है ना, इस सवाल में देखिए LETTER ANALOGY, जैसे ये बिल्कुल कोडिंग डिकोडिंग से भी रिलेटेड हो सकता है, है ना, ये जो है आपका कोडिंग डिकोडिंग से भी रिलेटेड हो सकता है, ठीक। तो आपको ये चीज ध्यान रखना, जैसे जैसे या तो एनालॉगी कह दे कि जैसे क्या कह रहा है, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। या इसको ऐसे कह सकते हैं कि यदि, यदि किसी सांकेतिक भाषा में, किसी सांकेतिक भाषा में, भाषा में एबीसी को, एबीसी को सीबीए लिखा जाता है, लिखा जाता है, तो उसी सांकेतिक भाषा में, उसी सांकेतिक भाषा में, भाषा में पी क्यू आर को कैसे लिखा जाएगा, लिखा जाएगा, है ना। इस तरीके से होता है हमारा कि किसी सांकेतिक भाषा में एबीसी को सीबीए लिखा जाता है तो उसी सांकेतिक भाषा में पी क्यू आर को कैसे लिखा जाएगा। तो ये आपका कोडिंग डिकोडिंग से भी रिलेट हो जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जरूरी है सबसे पहले कि आपको नंबर, अब कोडिंग डिकोडिंग के सारे रूल जो हमने आपको बताया है कि फॉरवर्ड पैटर्न, रिवर्स पैटर्न, फिर उसके बाद क्या पता position based, opposite pattern, cross pattern, ये सारे पैटर्न यहाँ पे फॉलो करते हैं, वो सारे रूल यहाँ पे लग सकते हैं जो हमने आपको कोडिंग डिकोडिंग में पढ़ाया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे जरूरी चीज है कि आपको इसका क्या हो, बेसिक मालूम हो। बेसिक का मतलब ये होता है कि आपको अल्फाबेट के नंबर याद हो, और नंबर याद करने का तरीका हमने आपको जब अल्फाबेट पढ़ाया था तो वहां पे बताया है कि नंबर याद करने का सबसे अच्छा तरीका है आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है।
सबसे अच्छा तरीका नंबर याद करने का क्या करना है, प्रैक्टिस करना है। जितना आप प्रैक्टिस करोगे कि जितने भी आपको लेटर आए उनको नंबर में चेंज करने का प्रयास करो, जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतना आप परफेक्ट करोगे, है ना। बाकी और भी बहुत सारे ट्रिक हमने डिस्कस किया था, ठीक है, लेकिन सबसे अच्छा तरीका है कि आपको इसकी क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी। अब इसे यहां पे देखो, है ना, क्या कह रहा है, ए बी सी को सी बी ए लिखा, मतलब अक्षरों में कोई परिवर्तन नहीं है, बस उनके सीक्वेंस को चेंज किया गया। अगर हम इसको कोडिंग डिकोडिंग में जाएं तो इसको हम पोजीशन बेस्ड कोडिंग डिकोडिंग कह सकते हैं, है ना, पोजीशन बेस्ड कह सकते हैं, ठीक है। तो अब यहां पे भी क्या हो जाएगा बताइए, अपोजिट लिख देंगे तो आर क्यू पी क्या हो जाएगा, आर क्यू पी आपका आंसर हो जाएगा। आर क्यू पी कहाँ है, तीसरे विकल्प में है, तो तीसरा वाला आपका क्या होगा दोस्तों, राइट आंसर होगा, ठीक है, तीसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो अगले सवाल की तरफ चलते हैं। आगे देख, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से संबंधित है, जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से संबंधित है, ठीक है। जैसे देखो बी यू टी को क्या लिखा है, टी यू बी, मतलब यहां पे भी अक्षरों को क्या किया गया है, उनके क्रम में परिवर्तन किया गया है। बी यू टी को टी यू बी लिखा गया है, तो एन ई टी को क्या लिखेंगे बताओ, उल्टा लिख देंगे ना, क्या लिखेंगे, एन ई टी को लिखेंगे टी ई एन लिख देंगे। बोलो समझ में आई बात, है ना। एन ई टी को टी ई एन लिख देंगे और टी ई एन कहां पे है, तीसरे विकल्प में है, तीसरा विकल्प आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, है ना। तो जिन लोगों को भी इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम पे सर्च करना है क्या, at the rate Vikas sir, Vikas sir, है ना, Vikas sir, Vikas sir reasoning, है ना, ये आपको टेलीग्राम पे सर्च करना है क्या, VIKAS SIR REASONING, सीधे सर्च करोगे और आप हमसे जुड़ जाओगे, वहां पे इस क्लास की पीडीएफ और क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी, है ना। तो शानदार तरीके से पढ़ाई करिए, बहुत ही सुनहरा मौका आपको वीडियो के लिए भी आ रहा है, लेखपाल भी है, यूपी पुलिस है, सारी वैकेंसियां लगी हुई हैं, तो आप मेहनत से अपनी पढ़ाई को जारी रखो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ये रहा अगला सवाल, है ना। अब देखो, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से संबंधित है, है ना। अब देखो यहां पे देखो ए बी सी को एक्स जेड वाई एक्स लिखा जाता है, मतलब ये विपरीत, यहां पे क्या करेगा, अपोजिट लेटर पैटर्न काम करेगा। क्या काम करेगा बताइए, अपोजिट लेटर पैटर्न काम करेगा, ठीक है। अब अपोजिट लेटर पैटर्न कैसे होता है, ध्यान देखना कि हमने आपको बताया था कि बहुत सारे ट्रिक बताए थे कि ए का अपोजिट क्या होता है, जेड होता है, फिर हमने बताया था कि क्या होता है व्हाट्सएप पे जब हम क्या लिखते हैं, बाय लिखते हैं, है ना, फिर क्या लिखते हैं, सिक्स लिखते हैं, है ना, फिर क्या होता है, डी डब्ल्यू होता है। फिर हमने बताया था एल ओ वी ई लिख दो, फिर क्या लिख दो, S H I R T G लिख दो, है ना। तो ऐसे बहुत सारे डी डब्ल्यू है ना, फिर क्या हो जाएगा वी या ई वी, है ना। या हमने आपको एक सिंपल सा लॉजिक बताया था कि दोनों अपोजिट का योग क्या होगा, 27 होगा। दोनों अपोजिट का योग क्या होगा, 27 होगा। यही लॉजिक लगाओ और आसानी से सवालों को कर लोगे, ठीक है। जैसे देखो ई का होता है 5 और 5 में क्या जोड़ दो कि 27 हो जाए, तो आप कहोगे 5 में 22 जोड़ना पड़ेगा, और 22 किस लेटर के लिए होता है, वी के लिए होता है, ठीक। अब देखो इसका क्या होगा, एफ, है ना, एफ का कितना होता है 6, और 6 में क्या जोड़ दो कि 27 हो जाए, तो आप कहोगे एफ का अपोजिट 6 में 21 जोड़ना पड़ेगा, तो एफ का अपोजिट क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा, है ना। फिर क्या हो गया, जी, जी, जी का होता है 7, है ना, जी का होता है 7। अब 7 में क्या जोड़ दो कि 27 हो जाए, तो आप कहोगे 20 जोड़ना है, और 20 किसके लिए होता है, टी के लिए होता है। 20 किसके लिए होता है, टी के लिए होता है। क्लियर है ना। जैसे हम कहें आपसे जी के बाद एच, एच का होता है 8, 8 में क्या जोड़ दो कि 27 हो जाए, तो आप कहोगे 19 जोड़ना पड़ेगा, है ना। और 19 किसके लिए होता है बताओ, एस के लिए होता है, तो ये एस हो गया, ठीक। फिर उसके बाद आई, आई का 9, 9 में कितना जोड़ना पड़ेगा बताओ, 18 जोड़ना पड़ेगा, और 18 किसके लिए होता है, आर के लिए होता है, तो आई का अपोजिट are हो गया, ठीक। आई के बाद क्या हो गया, जे, जे का होता है 10 और क्यू का क्या होता है 17, 17 और 10 क्या हो गया, 27 हो गया, है ना। जे के बाद क्या होता है, के, के का होता है 11, 11 और 16 क्या हो गया, 27, के का पी हो गया, है ना। के, एल, एल का क्या हो जाएगा बताइए, ओ हो जाएगा, है ना, और एम का क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा। ये अपोजिट का क्रम है, ठीक, ये आपका क्या है, अपोजिट का क्रम है। अब देखो ए का जेड, बी का वाई, सी का एक्स, तो यहाँ पे एक्स, एक्स के विपरीत में क्या होगा बताओ, सी होगा, क्योंकि 24 3 27, ये क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। सी बी ए है क्या विकल्प में, दूसरा विकल्प आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्या, सी बी ए, है ना, दूसरा विकल्प आपका राइट आंसर हो जाएगा सी बी ए, ठीक है। चलो आगे, आगे देखो, ये देखो, है ना, चले ध्यान से देखिएगा। डी बी यू को ई ई जेड लिखा जाता है, तो सी जे एच को क्या लिखा जाएगा, है ना, या सी जे एच के सादृश्य क्या होगा आपको बताना है। तो तुरंत से तेजी के साथ ट्राई करो, है ना, ये आपका स्पीड टेस्ट भी है, है ना। आप देखो किसके कॉन्सेप्ट को आप कितना देर में पकड़ ले रहे हो, टाइमर लगा के देखो, क्योंकि आपकी प्रैक्टिस भी महत्वपूर्ण है और सारे सवाल प्रीवियस ईयर परीक्षा में आए हुए हैं, तो आपको ऐसा नहीं सोचना है कि एक भी सवाल ऐसा होगा जो बाहर से होगा, ऐसा नहीं है। सारे सवाल आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, ठीक है। चलो ध्यान से देखो, डी से ई हुआ इसका मतलब प्लस वन हुआ, है ना। बी से ई हुआ इसका मतलब प्लस थ्री हुआ, और यू से जेड हुआ इसका मतलब क्या हुआ, प्लस फाइव। तो लॉजिक क्या बना, plus one plus three plus five. क्या लॉजिक बना बताइए, प्लस वन प्लस थ्री और प्लस फाइव। तो प्लस वन प्लस वन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। प्लस थ्री प्लस थ्री क्या हो जाएगा, एम हो जाएगा, है ना, क्योंकि जे का होता है दस, तीन जोड़ोगे तेरह, तेरह क्या हो जाएगा, एम। और प्लस फाइव प्लस फाइव आठ पांच तेरह, ये भी क्या हो जाएगा, एम। तो डी एम एम आपका आंसर होगा, क्या हो जाएगा, डी एम एम आपका राइट आंसर होगा, है ना, डी एम एम आपका राइट आंसर होगा, ठीक। चलिए चलिए बताओ ये क्या है, है ना, ये बताओ क्या है, ठीक, बताओ भाई, बताओ इसका आंसर बताओ क्या होगा, इसका आंसर बताओ क्या होगा, इसका आंसर बताओ क्या होगा, है ना, इसका आंसर दो तेजी के साथ ही क्या होगा, आंसर दो भाई, आंसर दो तेजी के साथ कि क्या होगा, ठीक है। ध्यान से देखो, अब देखो ये हो जाएगा डी, ये हो जाएगा ए और ये होगा वाई, डी ए वाई, और ये क्या हो जाएगा एस, ये हो जाएगा यू और ये हो जाएगा एन, है ना। अच्छा, सन का मतलब सूर्य कब दिखता है, डे में दिखता है, है ना, सन सूर्य कब दिखता है, डे में दिखता है। तो ये क्या हो जाएगा बताओ, मून हो जाएगा, अपोजिट है, ध्यान रखना, M O O N opposite है। मून कब दिखता है बताओ, नाइट में दिखता है, लेकिन नाइट सीधे नहीं लिखना है, नाइट अपोजिट से लिखना है, नाइट सीधे नहीं लिखना है, अपोजिट से लिखोगे तो क्या हो जाएगा, T H G I N, T H G I N किस विकल्प में है, चौथे विकल्प में है, चौथा विकल्प आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा, है ना, T H G I N चौथा विकल्प आपका राइट आंसर होगा, है ना। तुरंत से भाई वीडियो को, यदि हमारे चैनल पे आप नए हैं तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर कर दो, सभी लोगों के पास पहुंचा दो, बता दो REASONING की क्लास आपकी स्टार्ट हो गई है, ठीक है। शेयर करते रहो तेजी के साथ, तेजी के साथ शेयर करते रहो, ठीक है। चलो इसका बताओ, इसका बताओ आंसर क्या होगा, है ना, इसका बताओ कि आंसर क्या होगा। वी जेड एस को लिखा है ई ए एच, तो जे एफ एम किसका कोड है, बताओ, है ना, बताओ भाई, बताओ। अभी तो बताया इसका लॉजिक, है ना, अभी तो बताया ना इसका लॉजिक क्या होगा बताओ। अभी इसका लॉजिक बताया भाई, वी का अपोजिट ई होता है, जेड का ए होता है और एस का एच होता है, ई ए एच, यही अपोजिट है। तो जे का क्या होता है, क्यू होता है, एफ का क्या होता है, यू होता है और एम का क्या होता है, एन होता है। Q U N, Q U N, तीसरा विकल्प आपका राइट आंसर होगा, है ना, क्यू यू एन तीसरा विकल्प आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, यदि आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पे आपको सर्च करना है VIKAS SIR REASONING, है ना, ये आपको कहाँ सर्च करना है, टेलीग्राम पे सर्च करना है। कहाँ सर्च करना है बताओ, टेलीग्राम पे सर्च करना है VIKAS SIR REASONING, और सीधे आप जुड़ जाओगे, और सीधे जुड़ जाओगे तो आपको क्या हो जाएगा बताओ, क्या हो जाएगा, इस क्लास की पीडीएफ, क्लास के महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन और जो भी महत्वपूर्ण अनाउंसमेंट संस्था द्वारा होंगे वो भी आपको इस टेलीग्राम पे मिलते रहेंगे। ठीक है, चलो अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। चलिए ये सवाल बताइए, इसका आंसर क्या होगा, बताओ तेजी के साथ, समय लो, बताओ तेजी से, अटेम्प्ट लो एक बार खुद, फिर मैं इसको बताऊंगा तो चीजें आपके लिए क्या होंगी, बेहतर होंगी। बताओ बताओ, मैं साइड हट जा रहा हूं, आप बताओ कि आंसर क्या होगा, तेजी के साथ बताओ, है ना, तेजी के साथ बताओ कि आंसर क्या होगा, है ना। देखो एम से एन, मतलब आप इसको जब कुछ ना समझ में आए ना तो आप नंबर लिख दो, अपने आप सोल्यूशन मिल जाएगा। तेरह, एक, चौदह, सोलह, चार, सत्रह, तुरंत नंबर लिख दो, सोल्यूशन। जब कुछ भी ना दिखे ना तो नंबर लिख दो, अगर नंबर से भी ना मिले तो सीधा और उल्टा, मतलब लेफ्ट और राइट का नंबर लिख दो, आसानी से निकल के आ जाएगा। ठीक है, तो यहां पे देखो तेरह और तीन सोलह, है ना, एक और तीन चार, और चौदह और तीन सत्रह, सब में प्लस तीन किया गया है, सब में क्या किया गया है, प्लस तीन किया गया है। तो अब देखो डब्ल्यू का होता है तेईस, एक, चौदह, प्लस तीन कितना होगा छब्बीस, छब्बीस जेड के लिए होता है, एक प्लस तीन कितना होगा चार, चार डी के लिए होता है, और चौदह में से तीन जोड़ दिया सत्रह, सत्रह क्यू के लिए होता है। जेड डी क्यू कहाँ पे है, तीसरे विकल्प में है, तीसरा विकल्प आपका राइट आंसर हो गया, है ना, जेड डी क्यू तीसरा विकल्प आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, देख के आंसर देने का प्रयास करो, है ना, आंसर देने का प्रयास करो, तेजी के साथ आंसर दो।
है ना, बताओ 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 भाई, आंसर दो तेजी के साथ, आंसर दो। आंसर देना बहुत ही जरूरी है, सोचो समझो, आंसर दो कमेंट में, है ना, कमेंट में आंसर दो सभी लोग तेजी के साथ, ठीक है। चलो ध्यान से देखो, ध्यान से देखो। अब देखो यू का होता है 21, टी का होता है 20 और एस का होता है 19, और ये कितना जुड़ा है तो ये प्लस 10 जुड़ा है। कैसे 10 जुड़ा है देखना, 21 में जब 10 जोड़ेंगे ना तो ये कितना होता है, 31 होता है, है ना, कितना होता है बताइए, 31 होता है, है ना, 31 होता है। अब अंग्रेजी वर्णमाला में सिर्फ 26 लेटर होते हैं, 26 से बड़ा तो कुछ होता नहीं है, तो 26 से बड़ा जब भी नंबर आ जाए तो उसमें से आपको क्या करना है, माइनस ट्वेंटी सिक्स कर देना है। 26 से बड़ा जब भी नंबर आ जाए तो उसमें 96 कर दोगे तो क्या हो जाएगा, 31 में से 26 गया 5, और 5 किसके लिए होता है, ई के लिए होता है, ठीक। अब देखो 20, यहां पे भी क्या है बताओ, प्लस 10 है। कैसे देखो, 20 में 10 जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा, और वापस से ये 26 से ज्यादा है, है ना, 30 क्या है, 26 से ज्यादा है, तो इसमें से आप तुरंत क्या करोगे, माइनस छब्बीस करोगे तो क्या हो जाएगा, 4, और 4 किसके लिए होता है, डी के लिए होता है, तो यहां पे तो डी हो जाएगा, क्या हो जाएगा बोलिए, डी हो जाएगा, ठीक। चलिए अब देखिए 19, 19 में भी ये 10 जुड़ा है, कैसे देखो, 19 में 10 जोड़ोगे तो 29 हो जाएगा, और ये भी 26 से ज्यादा है तो माइनस छब्बीस करोगे 3, 3 किसके लिए, सी के लिए होता है, और ई डी सी है, है ना, ई डी सी है। तो यहां पे भी देखो डब्ल्यू, डब्ल्यू का होता है 23, और 23 में 10 जोड़ दिया तो क्या हो गया, 33, 33 ज्यादा है, माइनस छब्बीस कर दिया, क्या आ गया, 7, है ना, 7 का मतलब जी होगा, 7 का मतलब क्या होगा, जी होगा, और जी तो विकल्प में है ही नहीं, इसका मतलब इस लॉजिक के बारे में नहीं सोचना है, जी तो है ही नहीं भाई, है ना, तो इस लॉजिक के बारे में नहीं सोचना है, फिर क्या होगा, है ना। चलो अच्छा चलो देखो ये लगातार है, देखो जो लॉजिक बना रहे थे उस लॉजिक से नहीं बना, ठीक है। अब देखो ये लगातार है, S T U C D E U V W, तो वी डब्ल्यू एक्स जेड लगातार नहीं है, एम जे लगातार नहीं है, ओ पी लगातार नहीं है, इसका मतलब एक्स डब्ल्यू वी होगा, यही होगा लगातार वाला, अपोजिट से पीछे से लगातार वाला, यही आपका आंसर होगा, ठीक है, यही आपका क्या होगा, आंसर होगा, ठीक है। चलो आगे, आगे देखो ये है ना। अब देखो यहाँ पे तीन अक्षर के लिए छह अक्षरों की कोडिंग है, है ना, तीन अक्षर के लिए छह अक्षरों की कोडिंग है, कैसे करोगे इसको, है ना। तीन अक्षर के लिए छह अक्षर हैं तो कैसे करोगे, ध्यान से देखना। जैसे एफ के लिए ई है और जी है, मतलब एक minus one plus one. G I के लिए क्या है, एच है और जे है, माइनस वन और प्लस वन। जी के लिए क्या है, एफ है और एच है, मतलब एक अक्षर के लिए दो कोडिंग है, एक उसके पहले वाला और एक उसके बाद वाला। जैसे बी, बी के लिए एक पहले वाला ए और बाद वाला सी, है ना। फिर आई के लिए क्या हो जाएगा, एच और जे। फिर एन के लिए एम और O, A C H J M O, A C H J M O. तीसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर होगा। एक अक्षर के लिए दो कोडिंग है, एक कम वाला एक ज्यादा वाला, एक उससे पहले वाला एक उसके बाद वाला, ठीक है, क्लियर है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा है ना, बताओ इसका आंसर, तेजी के साथ बताओ, तेजी के साथ बताओ कि इसका आंसर क्या होगा, तेजी के साथ बताओ भाई इसका आंसर क्या होगा, है ना। तेजी के साथ बताओ कि इसका आंसर क्या होगा, तेजी के साथ बताओ, है ना, तेजी के साथ बताओ। देखो ये हो जाएगा चार प्लस पंद्रह और प्लस सात, तो पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस सौ सात छब्बीस, छब्बीस किसके लिए हो गया, जेड के लिए हो गया, है ना। छब्बीस किसके लिए हो गया, जेड के लिए हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा तीन एक और बीस, क्या हो जाएगा, जोड़ दोगे तो चौबीस, और चौबीस किसके लिए हो जाएगा, एक्स। मतलब इन तीन अक्षरों के न्यूमेरिक वैल्यू को हम जोड़ दें तो जो संख्या बनी उसी का न्यूमेरिक वैल्यू लेते हैं। जैसे इसको आपने जोड़ दिया पंद्रह सौ छब्बीस, और छब्बीस किसके लिए होता है अंग्रेजी वर्णमाला में, जेड के लिए होता है, इसलिए आपने जेड लिख दिया, ठीक। वैसे ही सी का तीन, ए का वन और टी का बीस, बीस इक्कीस तीन चौबीस, और चौबीस किसके लिए होता है, एक्स के लिए होता है, तो इसका आंसर आपने एक्स लिख दिया, ठीक है, एक्स लिख दिया। चलो आगे आगे चलिए, इसका बताइए, बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है, इसका तो बता ही लोगे, बहुत ही आसान है भाई, इसका तो बता लोगे, है ना। ए सी डी न्यूमेरिक वैल्यू क्या हो जाएगा, ई एफ जी, क्या हो जाएगा इसका, ई एफ जी आपका आंसर हो जाएगा, ई एफ जी, है ना। क्लियर है, बोलो, है ना। तो यदि आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम पे सर्च करना है दोस्तों, क्या बताइए, विकास SIR REASONING, है ना, ये आपको टेलीग्राम पे सर्च करना है, क्या, VIKAS SIR REASONING, है ना, सीधे से आपको क्या हो जाएगा, क्लासेस मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए, कोई समस्या बोलो भाई, कोई समस्या तो नहीं है? चलिए आगे, चलिए अब देखिए प्लस नौ प्लस पांच प्लस एक, ये क्या लॉजिक हुआ यार, सोलह नौ पच्चीस, हाँ ठीक है, तो प्लस नौ करोगे तो सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस का मतलब वाई, प्लस पांच अठारह पांच तेईस का मतलब डब्ल्यू, और प्लस एक ठीक का मतलब यू, तो वाई डब्ल्यू यू क्या हो जाएगा, तीसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर होगा, है ना, वाई डब्ल्यू यू तीसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर होगा, वाई डब्ल्यू यू तीसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर हो जाएगा। बोलो क्लियर है, बोलो क्लियर है ना? चलो अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, बताओ बताओ भाई, बताओ तेजी के साथ, तेजी के साथ बताओ कि आंसर क्या होगा, तेजी के साथ बताओ कि आंसर क्या होगा, है ना, तेजी के साथ बताओ कि आंसर क्या होगा, तेजी के साथ, दे दनादन, है ना, तेजी के साथ आंसर बताओ। एल ओ एम, ठीक, एल ओ एम, अब ध्यान देखना, एल का होता है बारह, ओ का होता है पंद्रह और एम का होता है तेरह, एन का होता है चौदह, एम का होता है तेरह और इसका होता है ग्यारह। अब देखो बारह से चौदह हुआ, इसका मतलब प्लस दो हुआ, पंद्रह से तेरह हुआ, इसका मतलब माइनस दो हुआ, और तेरह से ग्यारह हुआ, इसका मतलब माइनस दो हुआ। तो पहले में प्लस दो, फिर माइनस दो, माइनस दो, है ना, पहले में प्लस दो, फिर माइनस दो, माइनस दो। तो अब देखो पी का सोलह, के का ग्यारह और आई का नौ, तो प्लस दो करोगे तो क्या हो जाएगा अठारह, और अठारह किसका होता है, आर का होता है। माइनस दो करोगे तो क्या हो जाएगा नौ, नौ किसका होता है, आई का होता है, और माइनस दो करोगे तो सेवन, सेवन किसका होता है, जी का होता है। आर आई जी है, तीसरा विकल्प है, तीसरा विकल्प आपका राइट आंसर होगा आर आई जी, है ना, तीसरा विकल्प आपका राइट आंसर होगा आर आई जी। क्लियर है? चलो बना लो भाई, बना लो, चलो आगे ये रहा, है ना। बताओ, बताओ कि इसका आंसर क्या होगा, तेजी के साथ बताओ कि इसका आंसर क्या होगा, तेजी के साथ बताओ, है ना, तेजी के साथ बताओ। ठीक, देखो सी, सी का जेड है ना, इसका मतलब क्या है बताइए, माइनस तीन है। डी का मतलब माइनस छः है, है ना, और ई का छब्बीस पाँच इकतीस माइनस पाँच, माइनस छः ही है ना। वाई का होता है पच्चीस और छः कितना हो गया, इकतीस माइनस छब्बीस पाँच ही, हाँ माइनस छः, ठीक, माइनस तीन माइनस छः माइनस छः, ये लॉजिक है। क्या है बताइए, माइनस तीन माइनस छः माइनस छः, यही लॉजिक है ना। तो सेम पैटर्न आगे फॉलो करोगे, माइनस तीन करोगे तो बी जबकि विकल्प में नहीं है, इसका मतलब ये लॉजिक तो सोचना ही नहीं है, सोचो ही नहीं ये लॉजिक। ठीक, कुछ और सोचो, ये तो लॉजिक ही नहीं है भाई, ये तो लॉजिक ही नहीं है। सी डी ई, अच्छा मान लो इसकी कोडिंग सी की जेड से हुई है, डी की एक्स से हुई, ई की, तो सी की ई की किससे हुई है, वाई से, डी की किससे हुई है बताओ, एक्स से, और सी की किससे हुई है बताइए, जेड से, तो वाई एक्स जेड है क्या, हाँ हो गया, तो आंसर हो गया, है ना। देखो इसकी कोडिंग लॉजिक देखो जरा सा ध्यान से समझो क्या लॉजिक है। जैसे मान लो इसको सी की कोडिंग है, ये ये डी की कोडिंग है और ई की कोडिंग है, तो अब इसी सी डी ई को क्रम बदल कर लिख दिया गया है, इसी सी डी ई को उल्टा, सी डी सीधा सी डी उल्टा, तो अब देखो सी डी ई सीधा ई डी सी उल्टा लिख दिया गया है, तो ये X Y Z X Y क्या हो जाएगा, वाई एक्स जेड, यही तो हो जाएगा। और ये किसके साथ मिल रहा है, दूसरे वाले विकल्प के साथ मिल रहा है, दूसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर होगा, है ना, दूसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर होगा। ठीक, चले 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 बताइए अगले का बताइए, है ना। ठीक, चलो देखो बी का डी क्या है बताओ, बी का डी है प्लस दो है, ग्यारह का चौदह प्लस तीन है, सोलह का अठारह प्लस दो है और सात का दस प्लस तीन है। तो plus two plus three plus two plus three यही तो लगा। तो यही सेम काम आगे भी करेंगे, plus two plus three plus two plus three plus two plus three, है ना। तो प्लस टू करेंगे तीन और दो पांच हो जाएगा, पांच का मतलब ई हो जाएगा। प्लस थ्री करेंगे तो तेरह तीन सोलह, सोलह क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा। फिर प्लस टू करेंगे तो सत्रह क्या हो जाएगा, क्यू आ जाएगा। और फिर प्लस थ्री करेंगे तो सात तीन दस हो जाएगा। E P Q J, E P Q J कहाँ पे है, दूसरा वाला विकल्प है, दूसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, यदि आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम पे सर्च करना है VIKAS SIR REASONING, है ना। टेलीग्राम पे सर्च करो, वहां पे आपको इस क्लास की पीडीएफ बाकायदा डिटेल में मिल जाएगी, है ना। तो टेलीग्राम पे सर्च करो जल्दी से जाके, क्या VIKAS SIR REASONING, अगर आपने सर्च नहीं किया है तो। ठीक है, चलो आगे आगे, ठीक, चले चले आगे देखिएगा। डी का जेड है, है ना, माइनस चार है, एच का डी माइनस चार है, पी का एल माइनस चार है और क्यू का एम माइनस चार है। सभी में क्या किया गया है, माइनस चार किया गया। तो आगे जो भी पूछेगा उसमें हम क्या करेंगे बताइए, माइनस चार ही तो करेंगे, है ना। जैसे यहाँ पे हमने माइनस चार किया तो पंद्रह, पंद्रह ओ के लिए हो गया। फिर हमने माइनस चार किया तो उन्नीस, उन्नीस एस के लिए हो गया। माइनस चार किया तो पांच, पांच ई के लिए हो गया। और माइनस चार किया तो इक्कीस, इक्कीस यू के लिए। O S E W, O S E W पहला वाला विकल्प आपका राइट आंसर होगा, है ना, ओ एस ई डब्ल्यू। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। ये चलो आर वी क्या है बताइए, आर वी एल पी को एस डब्ल्यू एम क्यू लिखा गया है तो जी एल के पी को क्या लिखा जाएगा। ठीक है, अब ध्यान से देखना। ठीक है, जैसे अठारह एक उन्नीस, वी बाईस और एक तेईस, बारह और एक तेरह और सोलह एक सत्रह, सब में प्लस वन किया गया है। क्या किया गया है, सब में प्लस वन किया है। तो अब जो पूछे उसमें भी प्लस वन, तो जी में प्लस वन क्या हो जाएगा, एच हो जाएगा। एल प्लस वन क्या हो जाएगा, एम हो जाएगा। के प्लस वन क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा। और पी प्लस वन क्या हो जाएगा, क्यू हो जाएगा। H M L Q, H M L Q कहाँ पे है, तीसरे विकल्प में है। तो तीसरा विकल्प आपका राइट आंसर होगा, है ना। तीसरा विकल्प दोस्तों क्या हो जाएगा, राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए आगे अगला सवाल।
चलो बताओ, इसको देखो, है ना, तेजी से सॉल्व करते हैं, ठीक है, ठीक है। देखो प्लस पांच प्लस चार प्लस तीन और प्लस दो, यही तो लॉजिक है। प्लस पांच प्लस चार प्लस तीन प्लस दो, तो प्लस पांच किया तो छह, छह का मतलब एफ हो गया, प्लस चार किया तो चार चार आठ, आठ का मतलब एच हो गया, प्लस तीन किया तो सोलह पी हो जाएगा, और प्लस दो किया तो चौदह दो सोलह पी हो जाएगा। तो एफ एच पी पी कहाँ पे है बताओ, दूसरे वाले विकल्प में है, दूसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर होगा। लॉजिक क्या है, प्लस पांच प्लस चार प्लस तीन प्लस दो, है ना, यही लॉजिक क्या है, प्लस पांच प्लस चार प्लस तीन प्लस दो, यही आपका लॉजिक आगे भी काम करेगा, ठीक है। चलो आगे देखो, अब देखो इसी को उल्टा सीधा लिख दिया गया, जैसे देखो एस एन ओ पी को ओ एन एस पी लिख दिया गया, तो सी एल ए वाई क्या लिखेंगे बताइए, A L C Y, A L C Y है क्या, ए एल सी वाई पहले विकल्प में है, पहला वाला ही आपका राइट आंसर होगा, है ना। ए एल सी वाई पहले विकल्प में है, पहला विकल्प ही आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे देखो, है ना, इसका देखो क्या होगा, ध्यान से देखो, है ना, अटेम्प्ट भी लेते रहो, खुद से एक बार सॉल्व करते रहो, है ना, खुद से सॉल्व करो, कितना जल्दी आप सॉल्व कर पा रहे हो, यही स्पीड टेस्ट है। आप जितना अच्छा आपका स्पीड टेस्ट होगा ना, उतना ही आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस करोगे। तो जरूरी है कि आप अपने स्पीड टेस्ट को जरूर चेक करो, है ना, चेक करो कि कितना स्पीड टेस्ट आ रहा है, ठीक, कितना जल्दी कर पा रहे हो। देखो जैसे जे से एच पकड़ा आपने माइनस टू, एम से के माइनस टू, पी से एन माइनस टू और क्यू से ओ माइनस टू, सब में क्या किया गया है, माइनस टू किया गया है। तो यहाँ पे भी माइनस टू करोगे तो जे हो जाएगा, माइनस टू करोगे तो ए हो जाएगा, माइनस टू करोगे तो सॉरी प्लस टू लिख दिया है, होगा क्या यहाँ पे माइनस टू, तो पंद्रह में से तेरह एम हो जाएगा और माइनस टू करोगे तो एन हो जाएगा। जे ए एम एन कहाँ पे है, दूसरे विकल्प में है, दूसरा विकल्प आपका राइट आंसर होगा, है ना, दूसरे विकल्प में है और दूसरा विकल्प आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, है ना, चलो अगला सवाल बताओ, इसका आंसर क्या होगा, तेजी से बताओ कि इसका आंसर क्या होगा, तेजी से बताओ भाई, है ना, एस टी ओ पी, है ना। अब देखो एस का टी हुआ प्लस वन, टी का आर हुआ माइनस टू, फिर ये लॉजिक नहीं बैठ रहा है भाई, हाँ ठीक है, देखो ये वाला पैटर्न नहीं बैठ रहा है इस पे। अब देखो इस पे क्या बैठ रहा है, टी आर वी टी, तो ये क्या है प्लस चार, ये क्या है प्लस तीन, ये क्या है प्लस दो, और ये क्या है प्लस वन। ये लॉजिक है, है ना। तो यहीं पे देखना है आपको कि डी प्लस चार होना चाहिए, नहीं है। बारह चार सोलह, नौ तीन बारह, एक तीन चार आठ एक नौ इसमें मिल रहा है। दूसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर होगा। कैसे देखो, एच ए I L को क्या लिखा है, पी एल सी आई, तो बारह चार सोलह, नौ तीन बारह, एक दो तीन और आठ और एक नौ, क्या हो जाएगा H A I L P L C I. ठीक है, चलिए चलिए आगे बताइए, इसका आंसर बताइए क्या होगा, तेजी के साथ बताओ। ठीक है, देखो अब देखो ये क्या है, अट्ठारह पांच तेईस प्लस पांच है, नौ में से पांच, सात में से माइनस पांच और टी प्लस पांच, है ना। लॉजिक क्या होगा, प्लस पांच माइनस पांच माइनस पांच और फिर प्लस पांच। ठीक है, तो देखो यहां पे प्लस पांच करोगे तो क्या हो जाएगा, ग्यारह, ग्यारह के का होता है, ये तो नहीं है, इसका मतलब ये वाला लॉजिक नहीं है, ये वाला लॉजिक तो नहीं है। प्लस तीन माइनस तीन माइनस सात प्लस सात, है ना। ठीक है, देखो डब्ल्यू डी बी वाई, तो टी से you plus तीन होगा ना, है ना। तो आठ तीन ग्यारह, के तो है ही नहीं ना, के तो है ही नहीं, ये तो नहीं होगा, है ना, ये तो नहीं होगा यार। और कुछ लॉजिक देखो, आई अठारह पाँच तो छः पाँच ग्यारह, अच्छा चलो इसका न्यूमेरिक वैल्यू लिख के देखो तो अट्ठारह नौ सात बीस तेईस चार दो पच्चीस, है ना। उल्टा भी लिख दो, अठारह नौ अठारह बीस सात चार तेईस, ओ माय गॉड, है ना, उल्टा लिखा यार। आर का आई, जी का टी, डी का डब्ल्यू, बी का वाई, एफ का यू, एस का एच, है ना। तो पी का के, जे का क्यू, ये भी तो अपोजिट है, ये भी, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ठीक है, ये दोनों में हो सकता है। अब देखो ध्यान से देखो, आर का आई बड़ा छोटा, बड़ा पहले छोटा बाद में, छोटा पहले बड़ा बाद में, तो छोटा पहले बड़ा बाद में, ये वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा, है ना। छोटा पहले, देखो यहाँ पे बड़ा पहले है छोटा, मतलब अट्ठारह नौ का अपोजिट है, और ये क्या है तेईस चार का अपोजिट है। लेकिन यहाँ पे देखो छह और इक्कीस, छोटा पहले बड़ा बाद में। अब देखो यहाँ पे बड़ा पहले और छोटा बाद में, तो ये नहीं होगा, और ये छोटा पहले बड़ा बाद में, तो बी वाला विकल्प आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो ऐसे ही सवाल फंसता रहता है ना, ऐसे ही सवाल आपका फंसता रहता है, ठीक है। चलो बताओ इसका आंसर बताओ, है ना। एच का आई है ना, एच का आई, ओ का पी, पी का क्यू, ई का एफ, प्लस वन है, है ना। तो एम का एन, ओ का पी, एल का एम, टी का यू, यू का बी, तो N P M U V, N P M U V दूसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर होगा, ठीक, N P M U V. चलिए आगे, यहां पे देखिए एम तेरह दो पंद्रह प्लस दो, फिर क्या है माइनस दो प्लस दो माइनस दो, क्या है प्लस दो माइनस दो प्लस दो माइनस दो, ठीक है। तो यहां पे देखो प्लस दो ई हो जाएगा, माइनस दो जी हो जाएगा, प्लस दो क्या हो जाएगा सी हो जाएगा, और माइनस दो क्या हो जाएगा बी। तो E G C B, E G C B कहाँ पे है बताइए, दूसरे वाले विकल्प में है, दूसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, है ना। अब आप कॉन्सेप्ट समझ गए हो तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब देखो यहां पे क्या है कोल्ड, इसको अपोजिट करोगे तो क्या हो जाएगा कोल्ड, कोल्ड का क्या है आइस, तो हॉट, हॉट का क्या होगा बताइए, हॉट क्या हो जाएगा टी हो जाएगा, है ना। हॉट क्या हो जाएगा टी हो जाएगा, और टी इसके साथ बन रहा है, तो तीसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर होगा, है ना। तीसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए आगे, ये देखिए, है ना, बताओ बताओ भाई, बताओ तेजी के साथ, ठीक है। चलो ध्यान से देखो, माइनस चार माइनस चार माइनस चार माइनस चार, तो माइनस चार माइनस चार नहीं होगा, नहीं होगा ना, क्योंकि माइनस चार बी बी होना चाहिए, छः में से चार गया, अठारह चार बाईस, ये तो नहीं होगा लॉजिक भाई।
है ना, ये तो नहीं होगा लॉजिक, ठीक है। बाईस बाईस, देखो देखो क्या हो जाएगा, बाईस बाईस चौबीस पच्चीस, है ना, अठारह अठारह बीस इक्कीस, छः छः आठ नौ, है ना। तो माइनस चार किया है, माइनस चार, माइनस चार, माइनस चार, गड़बड़ है ना। माइनस सात, ये भी लॉजिक नहीं लग रहा है। अच्छा, इसको हम लिखेंगे नौ नौ सात बीस छः, तब और इसको लिखेंगे, क्या लॉजिक हो सकता है इसमें, जरा सोचो जरा सा, है ना। V V X Y R R T U, X Y T U, इसका ये होना चाहिए। एक लॉजिक तो ये बैठ रहा है, देखो ये दो लगातार है, ये दो तो वही शब्द है और ये लगातार है, ये दो शब्द तो ये लगातार, ये दो शब्द तो लगातार है। तो ये देखो ये दो शब्द लेकिन ये लगातार नहीं है, ये दो शब्द लेकिन ये लगातार नहीं, दो लगातार नहीं, लेकिन ये देखो ये दो शब्द है और क्या है, लगातार है, तो सी विकल्प हो सकता है। कुछ और भी लॉजिक हो सकता है, तो इसको आप स्टार लगा दो, मैं देख के इसको सॉल्व करा दूँगा, ठीक है, परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चार मीनार इंडिया में है, है ना, देखो चार मीनार इंडिया में है, तो पिरामिड कहाँ पे है, मिस्र या इजिप्ट में है, है ना, क्या हो जाएगा, इजिप्ट हो जाएगा। पिरामिड कहाँ है, मिस्र या इजिप्ट में है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। चलो आगे, क्लोज ओपन, तो कट, कट का क्या हो जाएगा, अटैच हो जाएगा, जोड़ना, ठीक है। चलो टाक चैट पौर, है ना, ये भी कर लोगे आप। चलो मेघालय, शिलोंग, बिहार, पटना, ठीक है। तो I hope आपका ये सवाल हो जाएगा सारा। इसके आगे हम लोग नेक्स्ट टर्न पे मिलते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं पे रोकते हैं, नेक्स्ट टर्न में मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद, जय भारत दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट टर्न। चलिए बाय।